अपने बदी को जल्दी जेल से निकलवाने के लिए एक लड़की परोल ओफिसल को रिजाने की कोशिश कर दिया अब आगे क्या होगा यह हम आज के हमारे मुवी स्टोन यह 2010 की एक थ्रिलर क्राइम मुवी में देखेंगे अगर आपको वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट शरू कर दिजेगा बीना किसी दरी के एक्स्पिनेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हस्बंड और वाइफ को देखते है वाइफ का नाम था मैडलीन और हस्बंड का नाम था जैक जैक इस मैरेज में इतना अटेंटिव नहीं था मैडलीन को इस सबसे घुटन होने लग के थी वो जैक के साथ अब रह नहीं सकती थी वो एक दिन अपनी बेटी को उपर सुला कर नीचे आई और उसे कहती कि अब मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती इस बात पर जैक बहुत जादा गुस्सा हो जाता है वो उपर गया और अपनी बेटी को खिड़की से बाहर फिकने लग गया वो मैडलीन से कहता है कि अगर तुम मुझे छोड़ करके तो हमारी बेटी को मैं मार डालूँगा मैडलीन ने डर कर का कि मैं तुम्हें छोड़ कर नहीं जाओंगी अब इसी तरीके से प्रेशर में रहते हुए मैडलीन ने बहुत सारे साल गुजार दिया जैक और मैडलीन अब दोनों बुड़े हो गए थे इनकी बेटी की भी शादी हो गई थी हम इन दोनों को चर्ज में देखते हैं ये दोनों घर पर आये फिर भी हम जैक को इमोशनली अपसेंटी देखते हैं एक राद जैक को कॉल आता है और उसके ब्रदर की टेथ हो गई थी उसने फ्यूनरल पर कहा कि मेरा ब्रदर बहुत अच्छा था मैं आज जो भी कुछ हूँ वो सिर्फ मेरे ब्रदर की वज़े से इसके बाद हमें जैक का जॉब दिखाय जाता है वो एक प्रिजन में परोल आफिसर का काम करता है जो भी प्रिजनर्स ने अपने सेंटेंस के 70-80% टाइम निकाल दिया है उन्हें परोल असाइन की जाती है मतलब वो जेल से जल्दी बाहार निकल सकता है अब क्या वो प्रिजनर्स इसके लायक है ये डिटर्माइन करने का काम है जैक का होता है आज जैक को जेलर ने अपने पास बुलाया जैक की एज हो गई थी और अब वो रिटायर होने वाला था तो सारे केस अब जैने इसके पास जाने वाले थे जैक ने कहा कि मेरे पास जो करंट केस है इने में complete कर ले तो उसके बाद में चला जाओंगा इस बात की तो उसका जेलर मान जाता है आज जैक के पास एक कईदी आया जिसे खुद को स्टोन बोलना अच्छा लगता था उसका नाम कुछ अलग था जैक खुद से कहने लग गया कि अब मैं पूरी तरीके से बदल जोगाओ मेरे वाइफ ने मेरे लिए जॉब वेगरा सब कुछ लाइन अप करकर रखा है एक बार मैं जेल से बाहर निकल गया तो फिर से क्राइम नहीं करूंगा तो इस वज़े से हता शोकर जाने लग गया जैक ने कहा कि अगर तुम गये तो फिर से तुमारे तीन-चार साल बरबाद हो जाएंगे स्टोन फिर जैक के साथ बात करने लगता है जैक स्टोन के साथ किसी भी चीज़ को लेकर बात करने के लिए रेडी था तो इसकी वाइफ के बार में वो बात करने लगते है स्टोन ने कहा मेरी वाइफ बहुत ही अच्छी है वो मेरे लिए कुछ भी कर सकती है स्टोन ने पुछा तुमारी शादी को कितना टाइम होए जैक ने कहा कि हम 40 साल से एक साथ है स्टोन वंडर करता है क्या इतने सालों बाद भी हस्बर्ण वाइफ में प्यार बस सकता है ये बात जैक को अच्छी नहीं लगती और इस पर वो बात करना बन कर देता है इसके बाद हम देखते हैं कि जैक जब घर पर जा रहा था तो ड्रिंक अपने साथ लेकर जाता है मैडलिन अलग-अलग चीज़ों को लेकर बात कर रही थी पर जैक अपने वर्ल्ड में गुम था वो से कुछ भी जाधा रिस्पॉंस नहीं देता मैडलिन पहले तो सिर्फ अपने बेटी की वज़े से जैक के साथ रही थी जैक ने उस पर चीट भी किया था पर फिर भी मैडलिन ने अपने बेटी के लिए उसे माफ कर दिया था इसके बाद नेक सिन में हम स्टोन और जैक को फिर से बात करता देख सकते है स्टोन ने जैक से कहा कि जब मैं जेल में था तब मैंने बहुत सारी टेस्ट वेकर है ये सब लिए मेरा एजूकेशन मैंने कम्पलीट किया है मैं बुरी तरीके से अब बदल चुका हूँ जैक ने कहा कि तुमने अपने कजन्स के साथ मिलकर अपने ग्रैंट बैरन उसको मार डाला था इसके बारे में तुम क्या कहना चाहते हो स्टोन ने कहा कि मुझे कुछ भी आइड़ा नहीं था कि मेरे कजन ऐसा कुछ करने वाले है इस वज़े से मैं पहले ही घर से बहार निकल गया था मुझे तो मर्डर के बारे में पता भी नहीं था इसके बारे में मेरे कजन ने टेस्टिमोनी दी थी तो इस वज़े से मुझे कम सजा हुई जैक ने कहा कि तुम्हें अपने कजन्स को रोकना चाहिए था इसे मुवमेंट पर इनकी बातचीत खतम हो जाती है इसके बाद हम स्टोन की वाइफ लूसेटा को देखते है लूसेटा एक टीचर थी लूसेटा जैक के साथ बात करना चाहती थी तो घर पर कॉल लगा दिया पर एक कॉल मैडले ने उठा लिया मैडले ने कहा इस जैक अब घर पर नहीं है ये करने के लिये स्टोन ने लूसेटा को कहा था स्टोन कहता है कि तुमें जैक के साथ बात करकर मुझे यहाँ से निकलवाने के लिए हेल्प करनी पड़ेगी तुम उसे बात करो और समझाओ लूसेटा बहुत बार जैक को कॉल करने की कोशिश कर रही थी पुर उसे कुछ भी हो नहीं रहा था इसके बाद नेक सिन में स्टोन और जैक जब बात कर रहे थे तो स्टोन जैक पर गुसा हो गया वो कहता है कि तुम कोन होते हो डिसाइड करने वाले कि मैं यहाँ पर रहूँगा और तुम बाहर खुले घुमँगे जैक कहता है कि मैंने कोई भी क्राइम नहीं किया स्टोन ने कहा कि तुमने कुछ ना कुछ तो गलत चीज़ की ही होगी अपनी लाइफ में शायद तुमने ट्राफिक के रूल तोड़े होगे अपनी वाइफ को हर्ट क्या होगा तुमझे इस तरीके से जज़ नहीं कर सकते अब 7-8 साल हो चुके है अब मैं बाहर जाना डिजर्व करता हूँ जैक स्टोन की बाद मानता नहीं नेक सिन में लुसेडा स्टोन से मिलने के लिए आई हुई थी एक दुसरे को किस करने के कोशिश करते है और प्रिजन गार्ड इन्हें रोक लेता है स्टोन ने लुसेडा से कहा कि अब मैं यहाँ पर नहीं रह सकता अगर मुझे और 3,000 साल यहाँ पर बिताने पड़े तो मैं खुद कुश ही कर लूँगा लुसेडा ने कहा कि ऐसा कुछ भी मत करना इस मिटिंग के दोरान स्टोन एक बाइबल देखता है उसे लगा कि शायद गौड पर उसे बिलीव करना चाहिए वो लाबरेरी में गया और अलग-अलब बुक उसने देखिए और उसमें से एक बुक उठा लेता है रात में लुसेडा ने जैक को फिर से कॉंटेक करने की कुशिश किये और उसका कॉंटेक हो नहीं बाता वो जरा बोर हो गई थी तो पार्टी करने के लिए चली जा दिया और वहाँ उपर एक आदमी के साथ इंडिमेट हो गई अगली दिन डारेक्ली वो जैक से जेल के बाहर मिली वो गहती कि मैं आपके साथ अपॉंटमेंट लेना चाहती हो कुछ बात करना चाहती हो जैक ने कहा कि मैं स्टोन का केस समाल रहा हूँ मैं तुमारे साथ बात नहीं कर सकता लुसिटा ने जैक के लिए बर्ड का एक नेस्ट लाया था वो उसे देना जादी थी और वो मान नहीं रही थी तो जैक ने ले लिया जब वो अंदर आया तो स्टोन से बात करता है कहता है कि लुसिटा यह सब कर क्या रही है यह नेस्ट उसने फेक दिया स्टोन कहता है कि मैंने लुसिटा को कुछ भी करने के लिए नहीं कहा उसके मन में जो आता है वही चीज़ वो करती है वो बहुत ही अजीब है तो उसे फिगर आउट नहीं कर सकते है स्टोन ने अभी-अभी रिलिजिजिस बूक में जो भी पढ़ा था इसके बारे में वो जैक से बात करता है उसने कहा कि आप लाइफ में जो भी करते हो उसके लिए आपको पे करना पड़ता है जैक स्टोन से बुछता है कि तुम्हें लगता है कि तुमने सब कुछ पे कर दिया है स्टोन ने कहा कि मुझे अब तक पता नहीं है इसके बाद हम जैक को चर्श में देखता है वो अपनी लाइब से बहुत ही ज़्यादा डिसपॉइंटेट था उसने चर्श के फादर से बात कि कहा कि कभी-कभी मुझे लगता है कि लोगों को मुझे मार डाना चाहिए फादर ने कहा कि तुम्हें सब डिसप नहीं करते है इस सब के पीछे का मीनिंग अब तक तुम्हें पता नहीं है पर बाद में क्लेर हो जाएगा एक दिन लुसेटा ने जैक को घर पर कॉल किया जैक के कॉल उठा लेता है तो लुसेटा कहती है मेरे हस्बरन को जेल से बाहर निकालने के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ उसके साथ डर्टी टॉक करने लग गे जैक इस बात से नर्वस हो गया था वो इसे मिलने के लिए मान जाता है नेक सिन में लुसेटा जब स्टोन से मिलने के लिए आई हुई थी तो स्टोन बहुत ही जादा डिस्टब था वो गयता है कि मुझे अजी वज़े सबने भी आने लग गया है वो रो रहा था लुसेटा ने कहा कि शायद तुमने कुछ अनेल दिखाया होगा इससी वज़े से ऐसा हुआ वो इस तरीके से नैचरल चीज़ों में बिलीव कर दी थी इसके बाद हम जैक और उसकी मिटिंग देखते है जैक ने अपना दिल लुसेटा के पास हलका किया कहा कि मेरी डॉटर का डिवास होने वाला है उसे समझ में नयादा कि ऐसा हो क्यो रहा है जैक को बैक पेंड था तो बाद लुसेटा नोटिस करती है लुसेटा ने कहा मेरे पास कुछ मैगनेटस है जो तुम्हें हेल्प कर सकते है रावत में जैक लुसेटा के पास वो मैगनेट लेने के लिए पहुँझ गया और ये दोनों intimate हो जाती है इसे के पैरलल में हम देखते है स्टोन ने खुद के लिए सॉलिटरी डिमांड की थी इसी सॉलिटरी में एक आदमी का मर्डर होता हो देख लेता है इस बात से हो बहुत ही जादा डर गया था स्टोन को अलग-अलग चीज़ों में मिनिंग दिखने लग गया था इसी के पैरलल में जैक और लुसेटा का अफेर कंडिने होता है जैक ने लुसेटा से कहा कि हम जो भी कर रहे है इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए लुसेटा ने कहा कि मैं किसी को भी नहीं बताऊंगी नेक सिन में लुसेटा और स्टोन जब जेल में मिले तो स्टोन अजीब हो गरीब बाते कर रहा था कि इस काई अगर है तो यह चलता है क्यों रहता है लुसेटा कहती कि मैं जल से जल तुम्हें यहाँ से निकाल लूँगी जैग ने ओल्रेडी तुम्हारी फाइल स्वाईरा आगे बढ़ा दिये नेकसिन में जैग और स्टोन एक दूसरे से मिले तो स्टोन सब रिलीजेस बातिक कर रहा था जैग ने कहा कि मुझे पता है कि तुम सिर्म नाटक कर रहे हो इस सारा तुम्हारा प्लेड ड्रॉप कर दो मैंने तुम्हारी तरह बहुत सारे लोगों को देखा है हम उन्हें छोड़ देते पर वो फिर से इसी जेल में वापस आ जा दिया उन्होंने फिर से भयंग का क्राइम किया होता है रात में जैग लुसिडा के पास है में तुम्हारे पास फिर से नहीं आऊंगा लुसिडा इस बात को मानने के लिए रेडी नहीं थी नेकसिल में स्टोन और जैग जब फिर से मिले तो स्टोन ने अपने क्राइम को कनफेस कर दिया उसने कहा कि मेरे कजन्स ने मेरे ग्रैंड पैरेंट्स को मार दिया था पर उसके बात घर को जलाने का आइड़ा मेरा था मैंने जो भी किया इस बात के लिए मैं अब भी रिग्रेट नहीं करता जो भी होता है ये एक पार्ट आप दा प्लैन है ये सब कुछ चीज़े उसने रिलिजिस बुक से सिखी थी एक राट जब जैक और मैडलिन बेठे हुए थे तो लूसेटा डारेक्ली उसके घर पर आके वो गहती कि बहुत दिनों से तुम मेरे पास नहीं आए और स्टोन भी जेल से बाहर नहीं निकल रहा है मेरे हजबन को तुम इस तरीके से तकलिफ क्यों दे रहे हो जैक ने रियलाइस किया था कि स्टोन को प्रिजन से बाहर निकलना एक गल्दी होगा यह जेलर से बात करने के लिए जाता है पर जैक ने अल्रेड अपनी फाइल्स आगे बढ़ा दी थी तो जैलर ने उसे कहा कि अगर तुम अपने स्टेटमेंट से मुकर जाओगे तो तुमारे लिए सही नहीं होगा अब तुम रिटार होने वाले हो इसके बास स्टोन की हीरिंग होती है उसे छोड़ दिया जाता है स्टोन लास्ट टाइम जैक से मिलने के लिए उसे कहता है तुम किसी भी चीज़ पर बिलिव नहीं करते और ये तुमारे लिए बहुत ही गलत है एक दिन तुमारे पास ऐसा कुछ आएगा जिससे तुम बच नहीं पाओगे जरा अपने आपका खैल रखना ये एक तरीके से उसे धम की थी उसी ये भी कहता है कि मुझे तुमारे और लुसेटा के बारे में पता है अगर किसी और को इसके बारे में पता जला तो तुम ट्रबल में आ जाओगे रात में जैक बहुत ही टेंशन में था वो अपने पास ही गन रखता है वो लेड नाइट जब सोने के लिए उपर गया तो नीचे उसके घर में आग लग जाती है स्टोन ने अपने ग्रैंट पैरेंट्स को भी आग लगा कर ही मारा था तो उसने यह आग लगाई थी जैक जल्दी से मैडलेन को लेकर नीचे आ गया वो मैडलेन से कहता है कि अब मैं स्टोन को छोड़ूंगा ने मैडलेन ने कहा कि अब इन सब चीज़ों में हमें नहीं गुसना है वो जैक की सब बातों से तंग आ गई थी उसे हमेशा के लिए छोड़ कर अपनी डॉटर के पास चली गी डॉटर कहती कि मुझे सब याद है कि फादर आपके साथ क्या करते थे आपने उन्हें छोड़ने का डिसीजन ने बहुत ही लेट लिया रात में जैक अपने कोवर कर के साथ था जिस लेड़ी को उसका जॉब मिला था उसके साथ वो फ्लर्ट करने लग जाता है जैनिस ने उसे मना किया तो जैक इस बात पर बहुत जादा गुस्सा हो गया उसे भला बुरा बोल कर वहाँ से चला जाता है इसके बाद वो डारेटली स्टोन के पास आया स्टोन को गण लगाता है। कहता है तुम्हारी वज़े से मेरी पूरी जिन्दगी बरबात होगी। स्टोन ने कहा कि तुम मुझे मार नहीं सकते तुम्हें वो गट्स नहीं है। है कैकर हो वहाँ से चला जाता है और जैक सशुष में कुछ कर नहीं पाया। उसे अपने किये कि सजा भुगत नहीं पड़ी, उसका जॉब चला गया, उसकी वाइब भी उससे छोड़ कर चली गई थी स्टोन और लुसेटा एक दूसरे के साथ खुशत है, और इसे के साथ मुवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा, तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारे मुवीज लेकर आत रहता हूँ, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भूलेगा हम विर्जी में लेंगे और एक नेमूग के साथ